मित्रों नमस्कार, Sidhayurveda चैनल पर आपका स्वागत है। और लीजिए एक महत्वपूर्ण जानकारी आज मैं आपको देना चाहता हूं। स्लिप डिस्क से बहुत व्यक्ति पीड़ित हैं, स्त्री हो पुरुष हो। कई बार व्यक्ति अचानक गिर पड़ता है, उसके स्पाइनल कॉर्ड में चोट आ जाती है या भारी वजन उठाने से इस प्रकार का परिवर्तन आ जाता है, तो अत्यंत असहनीय दर्द इसमें होता है और गर्दन से लेकर हिप्स तक इसमें दर्द होता है असहनीय। जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड है, जो हमारी रीढ़ की हड्डी है, उसमें सूजन भी आ जाती है और कभी कभी उसके आकार में परिवर्तन आ जाता है। तो व्यक्ति को झुकना बैठना बड़ा मुश्किल हो जाता है और वजन तो वो उठा ही नहीं सकता। तो स्पाइनल कॉर्ड की जो समस्या है बहुत गंभीर है और इससे जो व्यक्ति जूझता है वही जानता है कि उसको कितनी तकलीफ उठानी पड़ रही है। और डॉक्टर्स के पास वो जाते हैं, वो उसका एक्सरे करते हैं तो रीढ़ की हड्डी के जो जॉइंट्स हैं उनमें परिवर्तन पाया जाता है। तो इसके लिए आयुर्वेदिक उपचार क्या किया जाए, ये आज मैं आपको बताने वाला हूं। मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, वीडियो को लाइक भी किया करें और शेयर अवश्य किया करें, ये आपसे मैं बार बार अनुरोध करता हूं। और बार बार मेरा कॉन्टैक्ट नंबर ना मांगे, ये संभव नहीं है। लाखों व्यक्तियों को कॉन्टैक्ट नंबर देना संभव नहीं है। इसके लिए हमने एक विशेष योजना शुरू की है जो प्रत्येक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जा रही है, आप उसको फॉलो करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो लीजिए स्लिप डिस्क का उपचार। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इस पर एक लेप लगाने का औषध। आपने देखा भी होगा और सुना भी होगा, जमीकंद। जिमीकंद एक सब्जी होती है। जिस प्रकार आलू जमीन से खोदा जाता है, इसी प्रकार से जिमीकंद को भी जमीन से खोदकर निकाला जाता है और अच्छा बड़ा बड़ा होता है, बड़ा बड़ा होता है। तो जिमीकंद को ले लीजिए, उसको छील लीजिए, उसको और बारीक बारीक टुकड़ों में काट लीजिए। जैसे कद्दूकस कर लेते हैं, घिया कस कर लेते हैं। यानी फिर लोग बाग पूछते हैं कि कद्दूकस और घिया कस क्या होता है। एक यंत्र आता है जिसमें हम ऐसे घिस के ऐसे घिस के बारीक बारीक उसके रेशे निकाल लेते हैं। वो निकाल करके उसको आप या तो अरंडी के तेल में भून लें या शुद्ध घी में उसको भून लें, और भूनने के पश्चात इसको पीस करके चटनी जैसा बना लें और शहद मिला करके इसको पेस्ट का रूप दे दें।
इस पेस्ट को आप रीढ़ की हड्डी पर इसका लेप करें। इसको आप बना करके रख सकते हैं, 3-4 दिन के लिए बनाकर रख सकते हैं। और जिस समय इसको लगाना होता है हल्का सा इसको गर्म करें और इस लेप को पूरी रीढ़ की हड्डी पर लेप करके और कोई हल्का सा कपड़ा बांध लें, लपेट लें। रुई लगाकर लपेट सकते हैं या वैसे ही कपड़ा लपेट सकते हैं, कोई मुश्किल बात नहीं है। और इसी के साथ साथ मैं आपको एक खाने का नुस्खा देता हूं, खाने की औषध। इसमें आपको लेना है, ये सारी औषध, सारे द्रव्य बराबर मात्रा में लेने हैं। सौंठ जो सूखा अदरक आता है, मेथी दाना, हल्दी, हल्दी यही सादी या अम्मा हल्दी मिल जाए तो और भी बेहतर होगी, नहीं तो खाने वाली हल्दी ही आप ले सकते हैं। और अलसी का बीज, इसको हल्का सा भून लीजिए क्योंकि खाने में थोड़ा मुश्किल रहता है कच्चा, इसको हल्का सा भून लीजिए। और कमरकस, कमरकस के बारे में आप जानते होंगे, एक गोंद जैसा आइटम आपको पंसारी के यहां मिल जाता है कमरकस के नाम से ही। ये एक विशेष पौधे का गोंद होता है कमरकस। ये सब बराबर मात्रा में लेकर के कूट पीस करके आप चूर्ण बना लीजिए इसका। और इस चूर्ण में से आधा से 1 चम्मच की मात्रा सुबह शाम खाना खाने से या तो 1 घंटा पहले या खाना खाने के 1 घंटा पश्चात, या तो गर्म पानी से लें या गर्म दूध से लें। इस प्रकार आप निरंतर इसका 25 से 30 दिन तक प्रयोग करें, लेप भी लगाते रहें और इस चूर्ण को भी प्रयोग करते रहें, तो आपको स्लिप डिस्क से निश्चित रूप से छुटकारा मिल जाएगा। भाइयों बहनों, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आज मैंने आपको ये दी है और बहुत अच्छा नुस्खा है, अनेक रोगियों पर प्रयोग किया जा चुका है, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसको लगातार प्रयोग करें और जब आप देखेंगे कि 20-25 दिन के बाद आपको आराम आ गया है तो इसको थोड़ा सा ब्रेक दे दें एक सप्ताह के लिए और फिर से इसको शुरू करें, फिर इसको 20-25 दिन प्रयोग करें। इस प्रकार से आप इसके 2 या 3 कोर्स ले सकते हैं और आप किसी भी प्रकार की शल्यक्रिया यानी ऑपरेशन से बच सकते हैं। तो भाइयों बहनों, ये नुस्खे नोट करते जाइए और इनको प्रयोग कीजिए और अंत में आपसे फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि बीच बीच में कुछ लोग हमारे चैनल में घुस आते हैं और वो अपनी दवाइयों का एडवर्टाइजमेंट करते हैं। आप उनसे गुमराह ना हों और उनसे किसी प्रकार का संपर्क ना साधें। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।